सो, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे RG support boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोग अपने सैमसंग के फ़ोन में ऐप hide करना चाहते हो, hide करना यहाँ पे सिखाऊंगा। यहाँ पर ऐसा नहीं कि hide के नाम पर आप लोगों को ऐप लॉक करना बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि ऐसे मैंने बहुत सारी यूट्यूब पे वीडियोस देखी हैं जिसमें लोग बोलते हैं तो hide करने के लिए हैं, लेकिन वो लोग लॉक करने के लिए वहाँ पर बता देते हैं। Hide में और लॉक करने में बहुत अंतर होता है। Hide का मतलब होता है छुपाना, ठीक है, वहाँ से वो ऐप छुप जाना चाहिए, लेकिन वो छुपता नहीं, वहाँ पर वो दिखता है, सिर्फ वहाँ पे लॉक लग जाता है बस। और मैं आप लोगों को आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि आप ऐप को ही वहाँ से कैसे गायब कर सकते हो अपने फ़ोन की स्क्रीन से। वो ना ही स्क्रीन पे शो करेगा, जब स्क्रीन पे शो नहीं करेगा तो वहाँ पर किसी को पता ही नहीं चलेगा कि यहाँ पर ये एप्लीकेशन भी है। और वो तो ऐप लॉक करना बताते हैं लोग, जिसमें कि बताते हैं कि hide करने के लिए, लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने स्क्रीन से ऐप को गायब कैसे कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं और ले चलता हूं अपने फ़ोन के स्क्रीन पर। वहां पर आप लोगों को अच्छे तरीके से समझा देता हूं कि किस तरीके से आप अपने फ़ोन में ऐप कैसे hide कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पर सबसे पहले हम यहाँ पर एपेक्स लॉन्चर एप्लीकेशन का यूज करेंगे। इसका लिंक मैंने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो वहीं से आप इसको डाउनलोड कर लेना। <clears throat> जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे एपेक्स लॉन्चर के ऊपर, तो यहाँ पर आपसे सबसे पहले परमिशन मांगेगा। मेरा तो पहले से दे रखा, तो यहाँ पर ट्राई अगेन का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर होम स्क्रीन पे आकर के इसको सिलेक्ट कर लेना है एपेक्स लॉन्चर का। यहाँ पर एपेक्स लॉन्चर जैसे आप ओपन करोगे तो ये कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पर एपेक्स लॉन्चर हमारा इनेबल हो चुका है। तो यहाँ पर अगर आपको ऐप hide करना तो कैसे कर पाओगे, तो यहाँ पर आपको मैं सबसे पहले दिखा देता हूँ कि मेरे फ़ोन में अभी सारे एप्लीकेशंस हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो, अभी जैसे कि आपको मैं दिखा देता हूँ यहाँ से, जैसे कि मेरा यूट्यूब है, व्हाट्सअप है और व्हाट्सअप बिजनेस है। ये तीन एप्लीकेशन मैं अभी hide करूँगा। आप देख लो यहाँ पर अच्छे तरीके से अभी ये तीनों मेरे यहाँ पर हैं, ठीक है। और अब इनको hide करना तो मैं कैसे करूँगा, तो इसके लिए सबसे पहले आपको होम बटन दबाना अपने फ़ोन का, कोई भी फ़ोन हो आपको होम बटन दबाना है। फिर एक बार होम स्क्रीन पे आने के बाद फिर एक बार होम बटन दबाना है। जैसे आप होम बटन एक बार और दबाओगे फिर यहाँ पर आपसे बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है ऐप लॉक का, जिससे कि आप ऐप को लॉक कर सकते हो, और एक होता है हिडन ऐप्स। तो यहाँ पर हिडन ऐप्स के ऊपर जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर एक मैंने पैटर्न बना के रखा हुआ है, जो कि अभी मेरे से पूछ रहा है। जब आप पहले बार इसे ओपन करोगे तो आपका सिंपल कुछ इसी तरीके से ओपन होगा, आपसे कोई पैटर्न वगैरह नहीं मांगेगा। तो आपको यहाँ पर थ्री डॉट के सॉरी यहाँ पर सेटिंग का आइकन यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद इनेबल पासवर्ड के ऊपर क्लिक करने के बाद आप इनेबल कर लेना, ठीक है। इससे होगा क्या, ये होगा कि मान लीजिए अगर कोई बंदा क्लिक भी कर देता है, मान लीजिए यहाँ पर जैसे होम बटन उसे गलती से हो जाता है, तो यहाँ पर वो हिडन ऐप्स के ऊपर जैसे क्लिक करेगा तो उसे वो दिख जाएगा कि कौन कौन से एप्लीकेशन आपने hide किए हैं। लेकिन पहले, और अगर आप इसमें इस तरीके से पैटर्न इनेबल कर लोगे तो ये कुछ इस तरीके से पैटर्न आ जाएगा उसके सामने, जो कि उसको नहीं पता रहेगा तो वो खोल नहीं पाएगा। तो यहाँ पर आपको मैंने बता दिया किससे आप कैसे छुपा सकते हो। उसके बाद यहाँ पर ऐड हिडन ऐप्स, तो यहाँ पर आपको ऐड हिडन ऐप्स के ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ से जैसे मैंने आपको बताया था कि तीन एप्लीकेशन मैं hide करने वाला हूँ, जो कि व्हाट्सअप था, बिजनेस था, व्हाट्सअप बिजनेस था, और उसके बाद यहाँ पर यूट्यूब था, ठीक है।
तो यहाँ पर मैंने इन तीनों को सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। इन तीनों को सिलेक्ट करने के बाद अब आपको क्या करना है, हाइड ऐप्स के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो अभी आपके हाइड हो चुके हैं। तो अब आपको यहाँ से होम बटन दबा करके आ जाना और यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ना ही व्हाट्सअप है, ना व्हाट्सअप बिजनेस है और ना ही यहाँ पर आप देख सकते हो यूट्यूब है। तो ये तीनों एप्लीकेशन मैंने hide कर दिए यहाँ से। तो अभी चलिए यहाँ से हम बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद फिर से आपको होम बटन दबाना है एक बार और फिर हिडन ऐप्स के ऊपर आ जाना है। यहाँ पर आने के बाद फिर इसको कुछ इस तरीके से खोल लेना है। फिर यहाँ पर आपको उनको अनहाइड कर देना है। जैसे आप अनहाइड कर दोगे उसके बाद ये जहाँ पर थी एप्लीकेशन ये वहीं पर ऑटोमेटिक पहुँच जाएंगे। तो अभी हम दोबारा से देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पर यूट्यूब और व्हाट्सअप, व्हाट्सअप बिजनेस देख सकते हो हमारे तीनों एप्लीकेशन वापस आ चुके हैं। तो इस तरीके से आप hide कर सकते हो। उसके बाद अगर मान लीजिए अगर आप ये एपेक्स लॉन्चर को अगर डीएक्टिवेट करना चाहते हो, इसे हटाना चाहते हो तो कैसे हटा सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा एपेक्स सेटिंग का। तो यहाँ पर आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडवांस सेटिंग का, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक कर देते हो उसके बाद फिर यहाँ पर आने के बाद फिर आपको सेट डिफॉल्ट लॉन्चर का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। फिर होम स्क्रीन का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर आपका जो भी फ़ोन होगा उसका यहाँ पर दिखा देगा। तो मेरा वीवो होम स्क्रीन दिखा रहा है, तो यहाँ पर मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और अभी मेरा फ़ोन मेरा जैसे पहले था वैसे अभी हो गया। सो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो यार प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक जरूर करना और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए थे तो प्लीज़ मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना।